दोस्तों, लगता है कैनेडियन चींटी के पर निकल आए हैं, इसलिए उसे मारने का समय आ गया है। दोस्तों, खालिस्तानी आतंकवादी के पक्ष में कैनेडियन प्रधानमंत्री बोल रहे हैं अपनी संसद में और हवाला दे रहे हैं अपनी संप्रभुता का, नागरिकों की सुरक्षा का, नागरिकों के अधिकारों का। तो दोस्तों, बात निकली है तो दूर तलक जाएगी। आज कनाडा को हम उसका आईना दिखाएंगे। ये नंबर एक के चोर डकैत गोरे लोग कनाडा में आए कहां से? ये भैया जी यूरोपियन सेटलर्स थे, इन्होंने कनाडा में कॉलोनी बनाई। इन चोर उचक्कों ने पूरे के पूरे महाद्वीप को डकार लिया। इंडिजिनस लोग जो कनाडा के रेड इंडियन लोग थे, कनाडा के जो मूल निवासी थे, उनसे पूरा का पूरा महाद्वीप हड़प लिया इन लोगों ने। और दोस्तों, इतिहास गवाह है, इन गोरे लोगों ने कनाडा में रहने वाले लोगों को प्रॉब्लम बताया था और उस प्रॉब्लम का नाम पता क्या था? इंडियन प्रॉब्लम। साल 1876 में इन गोरे लोगों ने इंडियन एक्ट बनाया उस इंडियन प्रॉब्लम को खत्म करने के लिए। दोस्तों, ये कमीने लोग अगर चुल्लू भर पानी में डूब जाएं तो इनको मौत नसीब ना हो। इन्होंने इंडियन एक्ट के जरिए जो वहां के इंडिजिनस मूल निवासी थे उनको वोट डालने का अधिकार नहीं दिया था। उनकी संपत्ति, उनकी जमीन, उनके जंगल सब छीन लिए। तो 1950 के दशक में जो इंडियन लोग थे उनको वोट डालने का अधिकार मिला। भारत की आजादी के 7-8 साल बाद वो लोग वोट डाल पाए जो लोग कनाडा के मूल निवासी थे। और दोस्तों, वो जो इंडियन एक्ट है वो अभी भी खत्म नहीं हुआ है। कैनेडियन गोरों के लिए और कनाडा के मूल निवासी इंडियन लोगों के लिए कानून अलग-अलग हैं। उनके साथ रेशियल डिस्क्रिमिनेशन, भेदभाव आज भी चल रहा है। कनाडा के ट्रूडो साहब, जरा अपनी संसद में खड़े होकर बताइए कि भैया उनको आप बराबरी का अधिकार कब दे रहे हो। ये दोस्तों नहीं देंगे, और जिस दिन देंगे उस दिन इनके घुटने की कटोरियां टूट जाएंगी, संसद में ये खड़े नहीं हो पाएंगे। रही बात ये कि अब ये खिसियानी कैनेडियन बिल्ली भारतीय खंबा क्यों नोच रही है, तो दोस्तों इनके देश में महंगाई सर्वोच्च स्तर पर खड़ी हुई है, लोगों को रहने के लिए छत नहीं मिल पा रही है, हाउसिंग क्राइसिस अनफोल्ड हो रहा है। कनाडा के प्रधानमंत्री की लोकप्रियता न्यूनतम स्तर पर है। खुद ट्रूडो की औकात कनाडा में एक सड़े हुए टमाटर से भी कम है।
जबकि ये अपनी देश की जनता को रोटी, कपड़ा, मकान मुहैया नहीं करवा पा रहे हैं। तो ये भड़ास ना सिर्फ भारत पर बल्कि कनाडा की कंपनियों पर, कैनेडियन कॉरपोरेट पर निकाल रहे हैं, उनके खिलाफ अनाप शनाप कानून बना रहे हैं। वैसे भी दोस्तों ट्रूडो दूध पीता हुआ बच्चा है, कभी-कभी तो इसका गोरा मुंह देखकर हमें सुअर के बच्चे की याद आती है। पॉइंट यह है कि आज ये खालिस्तानी झंडे को उठाकर समझ रहे हैं कि हम बहुत बड़े राजनीतिज्ञ बन गए हैं, लेकिन दोस्तों कनाडा के ट्रूडो आज कान खोलकर सुन लें, इनके ताबूत में आखिरी कील वो खालिस्तानी ही ठोकेंगे। अगर कनाडा के नेता नहीं सुधरे तो भारत में तो खालिस्तान कभी ना बनेगा, पक्की बात है। लेकिन कनाडा में शत प्रतिशत गारंटी है खालिस्तान जरूर बनेगा। आज जो पाकिस्तानी नशा कनाडा के ऊपर सर चढ़ के बोल रहा है, उसी नशे में धुत होकर एक दिन कैनेडियन गोरे किसी नाली में डले हुए दिखाई देंगे, पक्की बात है। और हाँ दोस्तों, आगामी 22 सितंबर से 6 अक्टूबर के बीच पड़ रहा है महालक्ष्मी व्रत। उसके दौरान महालक्ष्मी जी के आदेश को आंकड़ों के माध्यम से पढ़ना सीख लीजिए। अपने अपने आत्मनिर्भर कोर्सेज का अध्ययन पूर्ण कीजिए ताकि साक्षात और सजीव रूप में महालक्ष्मी जी के मार्गदर्शन में आप जीवन पर्यंत मुनाफा कमा पाएं।